बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चलें जी, अब काम करते हैं opencv की लाइब्रेरी को यूज़ करके, और इस लेक्चर के अंदर हम opencv लाइब्रेरी को देखेंगे भी, पढ़ेंगे भी और उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा ज़्यादा करेंगे ताकि आज हमने computer vision को थोड़ा और डिटेल में देखना है। मैं स्क्रीन अपनी आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे जनाबे वाला हम आ चुके हैं ओपन, opencv को स्टार्ट करने के लिए, और मैं कोशिश करूँगा कि इस एक लेक्चर को मैं यहाँ पे ज़ीरो नाइन का फोल्डर बना के उसके अंदर रखूँ, ताकि I know कि ये जो सीक्वेंस है आपको Deep Learning वाले लेक्चर में मिलनी चाहिए थी, but I need to tell you कि किस तरीके से आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं एक फ़ाइल बनाता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अ, zero one image dot I P Y N B, ठीक है। सो यहाँ पे ये मैंने एक नोटबुक बना ली है, इस नोटबुक में हम काम करेंगे। सो मैं यूज़, यूज़ करता हूँ जी टेंसरफ्लो की लाइब्रेरी, बल्कि python एम एल को कर लेते हैं हम यूज़, और इसके अंदर मैं opencv को ऐड कर लेता हूँ। सो python एम एल के अंदर ही मैं यहाँ पे pip install opencv dash python ये वाली लाइब्रेरी को इंस्टॉल करते हैं python एम एल के अंदर, ताकि कोई मसला ना हो। And now it's installed, successfully installed. मैं यहाँ से सेल आउटपुट को रिमूव कर देता हूँ क्योंकि ये मैंने इंस्टॉल कर ली है। सो आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं इन सिमिलर पैटर्न, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ जनाब opencv and images. हम इसके बारे में बात कर रहे हैं opencv एंड इमेजेस के बारे में। अब ये नाइन्थ फोल्डर के अंदर है हम, और ये जो पोस्टर है हमारा इस कोर्स का, मैं इसको कॉपी करके नाइन्थ फोल्डर के अंदर एक और फोल्डर बनाता हूँ। इसको मैं बोलता हूँ, अ, रिसोर्सेज, बल्कि इसको मैं बोलता हूँ इमेजेस, ठीक है। इमेजेस का फोल्डर बनाया और मैं यहाँ पे ये वाली इमेज को कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। इंट्रो पोस्टर का मैं नाम चेंज करके इसको कह देता हूँ टेस्ट अंडरस्कोर ज़ीरो वन, ठीक है। ये एक इमेज मेरे पास ऑलरेडी पड़ी है, इसी को हम यूज़ करेंगे और इसको रीड करेंगे, ठीक है। अब आप देखें ये मेरी फाइल है और यहाँ से मैंने इसको रीड करना है इमेज को। सो रीड करने के लिए आपको पहले पता होना चाहिए, क्योंकि हमने अभी जिस पे काम किया है जिन चीज़ों के ऊपर, मैं वही असाइनमेंट जो है, सॉरी जो लेक्चर है उसी के ऊपर से ही आपको बता देता हूँ, क्योंकि वो स्लाइड्स जो हैं आपने देखी हैं अभी। And we will import library and then we will read image, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये तो हो गया जनाब इंस्टॉलेशन, ये मैंने कर लिया, मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। Let's do this now, import numpy as np। Image analysis के लिए ख़ास तौर पे आप ज़्यादातर काम करते हैं नमपाई और सीवी से, क्योंकि नमपाई क्यों, because we are converting each image into X axis and Y axis and then we are counting pixels. तो नमपाई न्यूमेरिकल python बेसिकली हमें वो मैट्रिक्स रीड करने की, अ, जो है वो, अ, सलाहियत देती है। सो यहाँ पे मैं इसको इंपोर्ट कर रहा हूँ, साथ में लिख देता हूँ इंपोर्ट लाइब्रेरीज। ये हमने इंपोर्ट कर ली हैं जनाब लाइब्रेरीज। अब हम क्या करेंगे, read the image, read the image. Image को रीड करने के लिए हम क्या करेंगे, I M G is equal to C V dot I am read, image read इसे बोलते हैं। और हमारा जो पाथ है उसका मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इमेजेस के अंदर, यहाँ पे इमेज का नाम है टेस्ट अंडरस्कोर ज़ीरो वन, ठीक है। ये हमारी इमेज है। मैं इसको रन करता हूँ, it says invalid syntax. Let's see हमारे पास इनवैलिड सिंटैक्स क्यों है, because we have to put this into inverted commas. और सेकेंडली जो एक्सटेंशन है इसकी इमेज की वो भी हमने देखनी है। सो, हमारे पास इंटेक्शन है test underscore zero one J P G. तो मैं इसको रीड करता हूँ and the image has been read, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इमेज को शो, शो करवाऊंगा, C V dot I am show, और यही वाली चीज़ इमेज के साथ हम देख सकते हैं। एंड लेट्स सी, मैं इसको रन करता हूँ। जैसे मैं इसे रन करूँगा it will, it should show me an image into separate window, या अक्सर औकात सेम विंडो के अंदर भी आ जाती है। So I am going to see कि अगर मेरे पास सेपरेट विंडो ओपन हुई है या नहीं हुई। मुझे कोई सेपरेट विंडो ओपन हुई तो ये नज़र नहीं आ रही। So what I will write here, C V dot wait key, और यहाँ पे ज़ीरो लिख देते हैं कि मैंने इतना डिले करना है, and C V dot destroy all windows, इसके बाद हम डिस्ट्रॉय कर देंगे। लेट्स रन दिस। जैसे मैंने ये रन की है, मेरे पास एक सेपरेट विंडो के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ, सेपरेट विंडो के अंदर एक इमेज ओपन होगी और आपके पास यहाँ पे टाइम आ रहा होगा। मैं वो इमेज आपको दिखाता हूँ, जस्ट अ मिनट। असल में मेरे पास स्क्रीनें काफ़ी हैं, so I just wanted to see how can I actually show you.
तो ये मैं OBS की स्क्रीन ही आपको दिखा रहा हूँ ताकि आप इसी स्क्रीन के ऊपर देख के पता लगा सकें, बल्कि OBS की स्क्रीन नहीं सही होगी। I can show you the whole other screen my next. ये जनाबे वाला, ये इस तरीके से मेरे पास ये विंडो ओपन हो गई है, ठीक है। अब इस विंडो को ओपन करने के लिए या तो मुझे इसे क्लोज करना पड़ेगा विच आई कैन नॉट सी, या मुझे क्यू दबाना पड़ेगा या एस्केप दबाना पड़ेगा, ठीक है। So then I can close this window. Sometimes you can not even close this window, और ये प्रॉब्लम जो है आपके पास opencv की अक्सर औकात आती रहती है, बल्कि ज़्यादातर आती रहती है। So to deal with this kind of problems you need to be very careful and you need to find a way out कि आप किस तरीके से इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इमेज को जो आपके पास बन के आ जाती है। अब अगर आप गौर करें, हमारे पास वो विंडो जो आई थी उसको मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया। But on the other side अगर आप कोड को देखें गौर से तो आपके पास कोड जो है वो इस तरीके से आ जाता है, एंड then आप इस तरीके से इसको रीड आउट कर सकते हैं। अच्छा, ये तो हो गया रीड करना इमेज को। अब हम क्या कर सकते हैं, एक और काम कर सकते हैं कि इमेज को रीसाइज कर सकते हैं। अब यही वाली जो इमेज है, <clears throat> अगर मैं ये वाली इमेज जो IMG मेरे पास आई है इसको मैं देखूं, check the size of image, तो इमेज का साइज जो है हम इमेज डॉट शेप लिख के देखते हैं तो ये हमारे पास इमेज का साइज आ गया 720 बाय 1280 और इसमें 3 लेयर्स हैं। तो आपने देखा जैसे हमने एक इमेज रीड की हमारे पास जो है उसका साइज आ गया, यानी कि हाइट, विड्थ एंड उसके चैनल्स। जब यहाँ पे 3 आता है तो इसका मतलब है कि ये RGB कलर्स है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसको कन्वर्ट करते हैं, convert the image IMG into gray scale and then check the shape. हमने क्या करना है, सेम इमेज को ग्रे स्केल के अंदर कन्वर्ट करना है एंड then we will see कि हमारे पास कितना चेंज आती है। सो यहाँ पे ग्रे इमेज होगी, C V dot C V T colour यानी कि कन्वर्ट कलर्स, इमेज के कन्वर्ट करने हैं। फिर हमने यहाँ पे लिखा C V dot colour B G R यानी कि आर जी बी से टू ग्रे, तो हमने ये फंक्शन लगाया, हमारे पास इमेज इसकी जो है उसके कलर चेंज हो गए। अब देखते हैं हमारे पास क्या कलर आते हैं। सो अगर आप गौर करें अब हमारे पास ये 3 का हिस्सा नहीं आया because we have already converted that into R G B, uh, into grey scale, ठीक है। तो ग्रे स्केल में सिर्फ आपकी विड्थ और इस तरीके से जो इसकी, अ, हाइट है वो आएगी। आप इसका साइज भी चेंज कर सकते हैं and you can do many other things as well जो आपके, अ, पसंद हो, and then you can also save this thing, ठीक है, सेव दिस थिंग। लेकिन जो एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो ये है, हम अगर इंपोर्ट बल्कि करें यहाँ पे read web cam using CV Inside Jupyter. Let's try another thing which I have never done before, सिर्फ इस वजह से कि अगर जुपिटर के अंदर हम ये काम कर सकते कि नहीं, बल्कि इसको इनलाइन रहने देते हैं, वैसे पहले एक दफ़ा चला के देखते हैं। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली आपको पता है इंपोर्ट कर लिया हमने सारा कुछ, हम कैप्शन यहाँ पे लिखेंगे इमेज की बजाय कैप इज इक्वल टू हम लिखेंगे सी वी डॉट वीडियो कैप्चर, फिर आपने अपने कैमरे की स्ट्रिंग देनी है यहाँ पे, जो भी आपका कैमरा होगा, ठीक है। यहाँ पे या तो वीडियो का पाथ दे सकते हैं या आप वीडियो कैप्चर को ज़ीरो लिखेंगे तो आपके पास जो भी आपका कैमरा है उसकी स्ट्रिंग आ जाएगी, ठीक है। And then you have to find a way कि आप किस तरीके से वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे, simply if cap is opened, यानी कि अगर ये कैप चल रही है आपने उसका फ्रेम एंड कैप्शन रीड को बताना है, अदरवाइज आप कह देंगे फॉल्स, ठीक है। और यहाँ पे हमने उसको नाम दे दिया वेब कैम का, फ्रेम ये बता दिया, C V one, uh, C V wait की हमने वन रख दी है, is equal to this one. Cap release हमने बता दिया एंड डिस्ट्रॉय ऑल विंडो हमने यहाँ पे कर दिया। सो ये एक फॉर लूप हम बनाते हैं, क्या होता है ये इमेजेस को बार बार देख के उसको एक वीडियो की शक्ल देगा। Now let's try this and we will see कि ये हमारे पास फॉर लूप चलता है या नहीं चलता। इफ एल्स कंडीशन के साथ, सॉरी वाइल लूप यहाँ पे हमने लगाया हुआ है, और ब्रेक द लूप करने के लिए हम ब्रेक भी कर लें, twenty five zero F X order Q भी हम कर लेते हैं। सो अगर मैं यहाँ पे इसको इफ सी वी वेट की ट्वेंटी फाइव यहाँ पे मैं लिख देता हूँ and and zero multiplied by F F is equal to odd, और इसके अंदर हम क्यू लिख देते हैं ताकि जब हम क्यू प्रेस करें ये ऑटोमेटिकली हमारे पास बंद हो जाए विंडो। लेट्स सी, इसको अगर वन करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, लेट्स सी। तो ये जनाब हमारे पास इसका कैमरा चल रहा है। <coughs> It's taking a lot of RAM for now क्योंकि मैंने लाइव इसमें से फेच कर रहा हूँ अपने डेटा को। I will just show you in a minute, it's bit slow but actually you can run like this, ठीक है। और यूजुअली हम क्या करते हैं, जुपिटर नोटबुक में इसको रन नहीं करते। सो इस वजह से यहाँ पे अब मैं आपको ज़ीरो टू फाइल बनाते हैं, zero two underscore web cam dot P Y, py की फाइल बनाएंगे पी वाई की, और उसके अंदर अपना कोड जो है वो उसको लिख देते हैं। तो यहाँ पे इस सारे कोड को मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे ऊपर लिखना है import numpy as N P and import C V dot C V two as C V, ठीक है। यहाँ से इंटरप्रेटर्स आप सेलेक्ट कर लेने हैं, क्योंकि हमारे python एम एल वाले हैं तो मैं उनको सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद we will run this and let's wait अगर ये काम चलता है। And now it's running fine, I can show you, ये आपको समझ आ जाएगी। मैं इसको अपने वेब कैम को आपको दिखाता हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाए। And here you can see, ठीक है। सो ये विंडो मेरे पास चल रही है और ये मेरे पास वेब कैम है। And basically you can have an idea कि हमारे पास ये दो चीज़ें किस तरीके से चल रही हैं, ठीक है। ये मेरा डिफरेंट कैम है जो मैंने आपको दिखाया है और ये मेरे पास लाइव फीड जो है python के अंदर आ रही है हमारे कैमरे की। सो मैं अपना कैम अगर बंद करूं तो ये है जनाब आपका लाइव फीड, ठीक है। अब आपने ये लाइव फीड देख लिया। अब मैं आपको दोबारा से कोड के ऊपर लेके जाता हूँ। अगर हम अब कोड देखें, कोड के अंदर मैंने जैसे ही विंडो के ऊपर मैं क्यू प्रेस करूँगा, now it will working, it will be working fast than normal I P Y N B. So Jupyter notebook के अंदर आप कोई काम नहीं करते, आप हमेशा पी वाई फाइल के अंदर करते हैं, because it helps us to, uh, do more things instead of our normal data set, ठीक है। यहाँ पे समझ आ गई आपको। अब एक और काम करते हैं, मैं चाहता हूँ ये कैप को मैं बी जी आर में कन्वर्ट कर दूं, क्या ख्याल है? कैप को बी जी आर में कन्वर्ट कर दूं। सो अगर मैं यहाँ पे इसको लिखूं और यहाँ से, अ, कमांड आई प्रेस करूं, बल्कि मैं यहाँ से इसको उठाता हूँ और यहाँ पे कोडियम चैट के अंदर ले आता हूँ, चेंज माई कोड, बल्कि ऐसे करने के बजाय चेंज, सॉरी मैं इसको सेव कर लूँ पहले, कॉपी यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, इसको मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ। अब हम क्या करते हैं, change the cam into gray scale, so change the cam into gray scale cam, same वही चीज़ आ गई है। ये देखें, ये वाला लूप मैं उठाऊंगा यहाँ से, इसको कॉपी करूँगा, वेब कैम वाले के ये वाले को मैं कमेंट आउट कर दूंगा, ठीक है। अब आपको समझ आएगी कि कमेंट्स का फंक्शन हम कहाँ पे यूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे इसको प्रिंट कर देता हूँ and then I run this.
अब आपको दिखाता हूँ, आप देखेंगे कि मेरा कैमरा सारा ग्रे स्केल का हो गया। एंड हियर यू गो, ये चेक करें, सिर्फ एक कमांड लगाने से। So you can do a lot of things with this computer vision. आप इवन के डिटेक्ट भी कर सकते हैं, आप distance from camera to the mouth, camera to the object वो भी फाइंड आउट कर सकते हैं, and you can find a lot of other things with this technique. समझ आ गई बात की? सो आई मीन, अगर आप computer vision के ऊपर अच्छा खासा काम करना चाहते हैं तो opencv लाइब्रेरी बहुत ही आला किस्म की आपको हेल्प कर सकती है। अब यहाँ पे मैं इसको बंद करता हूँ, अगेन क्यू दबाऊंगा तो ये बंद हो जाएगी, क्योंकि मैंने ये कोड के अंदर लिखा हुआ है कि क्यू दबाने से बंद हो जाए। ये वाला जो कोड है इसका मतलब ये है। अब आपने देखा कि हम जो भी काम कर रहे हैं ग्रे फ्रेम को प्रिंट करने के लिए वो हमारे पास प्रिंट हो रहा है। अगर मैं सी वी टी यहाँ पे ग्रे कलर इसको किया है तो मेरे पास वो उस तरीके से यहाँ पे प्रिंट हो गया। What if I can do some other things, तो मैं इसी ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे चेंज करूँगा, every that thing will happen to my, um, video, ठीक है। सो बेसिकली वही काम जो इमेज के साथ हम करते आए हैं वही काम हमारा वीडियो के साथ भी हो रहा है। सिंपल इज दैट। समझ आ गई है? अब यहाँ पे देखते हैं कि सीवी के अलावा और कौन सा फंक्शन है। सीवी डॉट, अगर मैं डॉट लगाऊं सो हमारे पास B G R to H L S है, एच एल एस फुल है, एच एस वी है, लैब है, लो एल ओ वी है, एल यू वी है, एक्स वाई जी है, और डिफरेंट किस्म के और कलर टोन्स भी हैं। सो हमारा कलर जो है वो चेंज करने के लिए ये सारा कुछ हम कर सकते हैं। लेट्स सी, मैं इसको डिफरेंट अदर टोन के अंदर चेंज करना चाहता हूँ। So what can I do is actually C V dot colour, colour लिखने के बाद यहाँ पे मैं इसको B G R to B G R to grey है, ये आपके पास डिफरेंट किस्म की कन्वर्जन्स हैं। मैं पहले B G R colour underscore B G R colour underscore B G R, now we can convert into these things. मैं इसमें कन्वर्ट करके देखता हूँ क्या होता है। सेव करता हूँ, रन करता हूँ। ओ माय गॉड, इफेक्ट चेक कीजिएगा। लाइव पे कर रहा हूँ मैं ये काम, और ये काम हम हाइपर स्पेक्ट्रल कैमराज के लिए करते हैं बेसिकली। अगर किसी को नहीं पता तो आप देख सकते हैं जहाँ पे लाइट डिफरेंट है वहाँ पे कलर, और कलर की वजह से वहाँ पे आपके पास डिफरेंट कलर्स आ रहे हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर लाइटर कलर है तो वहाँ पे आप देख रहे हैं ग्रीन कलर आ रहा है, अगर बहुत डार्क है तो वो रेड रेड आ रहा है, और अगर बहुत लाइट है तो उसके पास आप देख रहे हैं वाइट कलर को वो ग्रीन में कर रहा है convert. So this is you can also do with with the help of code. और मैं अगर लाइव कोई चेंजेस यहाँ पे करूँ, B G R to grey, let's see, और इसको मैं कंट्रोल एस करता हूँ। I have to quit the first one and then run this and you will see a change now. ये जनाबे वाला आपके सामने ये अब ग्रे कलर में आ गया। क्यू दबाता हूँ ये बंद हो जाता है। So this is how you can work on on the things like this, और होपफुली ये आपको हेल्पफुल भी साबित होगी ये वाली चीज़। I know कि there are many things actually related to the code, और कोड को समझने के लिए आपको बहुत कुछ करना पड़ेगा, बट I would suggest कि आप कम अज़ कम इस एक लाइब्रेरी को ज़रूर एक्सप्लोर कीजिएगा। बिलीव मी, अगर बंदा इसको एक्सप्लोर करे और अच्छे से यूज़ करे ना, you can do a lot of things by just using this library which is called opencv. और एक चीज़ याद रखिएगा, हमेशा आपने python की फ़ाइल बनानी है, जुपिटर नोटबुक ना बनाइएगा, because in line ये कभी-कभी अच्छी परफॉर्म नहीं करती। ठीक है जी, यहाँ पे समझ आ गई आपको किस तरीके से आपका computer vision काम करता है। And I am very hopeful कि आपको आज के लेक्चर की भी समझ आई होगी और आज के लेक्चर में जो चीज़ें आपने सीखी हैं उनकी भी समझ आई होगी। Now this is your assignment. Reason क्या है इस असाइनमेंट की वो भी मैं आपको बता देता हूँ, because you have to do this stuff. And, uh, मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन आपके साथ पहले शेयर करता हूँ, और ये computer vision की लाइब्रेरी जो है इसके ही छोटी सी एक असाइनमेंट है ताकि आप इसके ऊपर काम करें और इसको समझेंगे ये किस तरीके से लाइब्रेरी हमारे पास आती है। And if I just Google something और यहाँ पे लिखूँ opencv और यहाँ पे ये इस लाइब्रेरी को आपके सामने मैं ले आता हूँ, and now you can see कि आपके पास opencv पूरी की पूरी यहाँ पे लाइब्रेरी पड़ी है। इसके फ्री कोर्स भी हैं, लाइब्रेरी भी है, release platform and everything is here. Face recognition अगर आपने देखनी है वो भी आप देख सकते हैं कि there are few kind of softwares, free courses भी हैं इनके, opencv कोर्सेज भी हैं। And other than that opencv Python उसके ऊपर जाते हैं और ये आपके पास लाइब्रेरी है। यू कैन एक्चुअली सी कि इसकी डॉक्यूमेंटेशन कैसी है, एंड ये डॉक्यूमेंटेशन opencv की आपको और भी कमाल जो है वो करने में हेल्पफुल साबित हो सकती है। सो द असाइनमेंट इज़ कि आपने कोशिश करनी है कि opencv computer vision library को यूज़ करके do some kind of things which can help you to understand कि opencv किस तरीके से काम करती है। अ, कम अज़ कम आप 15 से 20 कमांड्स जो हैं वो ज़रूर इसकी यूज़ कीजिएगा ताकि आपको समझ आए कि किस तरीके से ये काम करती है। ये अगर आप opencv की वेबसाइट पे जाके यहाँ पे जाएँ गेट स्टार्टेड के ऊपर तो आपको समझ आ जाएगी python के अंदर किस तरीके से चलना है और अदर लाइब्रेरीज़ के अंदर किस तरीके से चलना है। And the best thing is कि यहाँ पे इसकी बुक्स भी अवेलेबल हैं, लर्निंग opencv 3। सो ये डिफरेंट किस्म की बुक्स जो हैं आपके लिए अवेलेबल होंगी, you can actually explore those. So opencv के लिए इतना ही, इस पर ज़्यादा हम काम नहीं करने वाले। अब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम टेंसरफ्लो की लाइब्रेरी को यूज़ करके image analysis पे काम करेंगे, which we did yesterday as well, और उसको अंडरस्टैंड करने के बाद हम फिर आगे चलेंगे कि किस तरीके से टेंसरफ्लो की लाइब्रेरी एक अच्छे तरीके से हमें हेल्पफुल साबित हो सकती है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अपना ख्याल रखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब सब क्या होता है यार वो कर दें। And see you in the next lecture. Take care, अल्लाह हाफिज़।